करफ्यू जारी है टॉंक चूरो और बांसवारा के कुशलगड में भी करफ्यू लगाया गया आपको बता दें जैपुर के परकोटाक शेत्र में भी करफ्यू जारी है लगातार पुलिस प्रश्यासन मुस्तैद है जिस तरीके से कुरोना का बढ़ता प्रकोट यहां पर सामने आ रहा है बहुत जरुवत है सतर्क रहने की साबधान रहने की इसलिए लगातार करफ्यू जा रही है पुलिस प्रश्यासन मुस्तैदी से अपना काम कर रहा है नजर बनाए हुए है चप़े चप़े बर कई जगो पर ड्रोन कैमरा की मदद से नजर रखी जा रही है ताकि अगर किसी भी प्रकार की कोई हलचल वो इलापर वाही सामने आये तो सक्त से सक्त कारवाई तुरंत की जा सके टॉंक चूरू और बांसवाडा की कुशल गड में भी कर्फ्यू जारी है जैपूर के परकोटाक श्रेत्र में भी कर्फ्यू जारी है भीलवाडा में महा कर्फ्यू जारी है क्योंकि लगतारी आंकड़े हर जगह से सामने आ रहे हैं बढ़ते हुए आंकड़े इनको ध्यान में रखते हुए बहुत ज़रुवत है पुलिस प्रशासन भीलगतार मुस्तैद है चपे चपे पर नजर बनाए हुए है ड्रोन कैमरा की मदद से नजर रखी जा रही है ताकि किसी भी प्रकार की कोई हलचल, कोई लापर वाही, कोई भी गतिविदी सामने आए तो तुरंत कारवाई की जा सके ताकि किसी भी अनहोन को होने से टाला जा सके लगातार प्रियास्रत पुलिस प्रशासन भी है चपपे चपपे पर नजर बनाए हुए है हर एक गतिविधी पर पैनी नजर यहां पर प्रशासन की ड्रोन कैमरा की मदद से हर जगह नजर रखी जा रही है और इसे खबर पर अधिक अपडेट के लिए भीलवाड़ा से हमारे संवादता योगेश शर्मा फोन लाइन पर जोटके हैं जी योगेश देखे भीलवाड़ा में महा कर्फियू जारी है किस प्रकार से स्थिति को नियंतुरित किया हुआ है भीलवाड़ा माज महाव कर्फियू का साथवा दिन है और कर्फियू का बीसवा दिन है बीस दिन से बिलकुल यहां कर्फियू शांती पुट से है और लोग बाग अपने घरों में बंद हैं पुलिस बारवरी अपील कर रहे कि अपने घरों में रहे और संक्रम कोरोना संक् कोलानी और शेर की मुखी रोड़कों बेरिकर्ट से बंद कर रखें और जो खाती सामगरी का वित्राण है आवश्चत चीजे हैं जैसे दूद है जिए होम डिलेवरी की व्यवस्ता है और गर घरों में पहुंच रही है खाती सामगरी दुवारा गरीबों को नेधनों को व्य बिल्कुल योगेश तवाम जानकारी के लिए आपका शुक्रिया आपको बता दे भिलवारा में भी लगतार महा कर्फ्यू जारी है तमाम सुवधाएं भी लोगों को पहुंचाई जा रही है राहत सामगरी का वित्रन घरगर जाकर लोगों को दिया जा रहा है ताकि कोई लापर वाही ना सामने आये लोग बाहर आने को मजबूर ना हो जैपूर के परकोटाक शेत्र में भी कर्फ्यू जारी है लगतार नजर पुलिस प्रिशासन बनाए हुए है चपपे चपपे पर पुलिस बलतैनात है जोन कैमरा की मदद से नजर रखी जा रही है ताकि कहीं कोई हलचल हो तो तुरंट उसका पता चले और तुरंट कारवाई की जा सके क्योंकि जिस प्रकार से आगडा लगतार बढ़ता जा रहा है सावधान रहने की बहुत जादा जरुवत है सतर्क रहने की बहुत जादा जरुवत है से लिए परकोटा अक्षेत्र में कर्फ्यू लगतार जा रही है परकोटा जैपूर का वो स्थान है जहां पर आमतौर पर वाहन हमेशा चलते रहे हैं बहानों के पहिए उस जगह कभी नहीं रुके लेकिन कर्फ्यू फिल हाल पर कोटा क्षेत्र में भी लगाया गया है लोगों के आवाजा ही बिलकुल बंद है चाहे वो मीडिया कर्मी हो और साथ ही लोगों को कोई असुविधा ना हो इसके लिए राहत सामगरी घर घर तक पहुँचाई जा रही है तमाम सुविधाएं लोगों को महया करवाई जा रही है लगाता है जिस प्रकार से कोरोना का प्रकोब बढ़ता जा रहा है कुछ जगए ऐसी थी जो सेफ जोन मानी जा रही थी लेकिन अब वहाँ भी कोरोना के मरीज कोरोना के पॉजिटिव सामने आ रहे हैं ऐसे में बहुत चिंता का विशे लगातार ये बनता जा रहा है और इसी खबर पर अधिक अपडेट के लिए हमारे समवादता फिरोज टॉंक से हमारे साथ जूट चुके हैं फिरोज बताएं किस प्रकार से वहां सितिकों नियंतृत किया हुआ है मैं बताना चाहूंगा कि साथ और नए पोजिटिव के मामले सामने आये हैं इसके बाद अब 27 मामले हो चुके हैं टोंक में और ये एक ही जगह के हैं ये अपनी बमोर गेड निवासी हैं सारे एक ही परिवार के लोग हैं इसमें दो महिला हैं पांच फुरुश हैं और इसके बचाओ के लिए और इसके नियांतरन के लिए गरगर सर्वे किया जा रहा है और इस्क्रीनिंग की जा रही है अब तक करीब चाल लाग 3488 गरों का सर्वे किया जा चुका इसमें 20 लाग ते अधिक बेक्टियों की स्क्रीनिंग की जा चुकी है अब तक और ये जो आज मुस्लिम तेवार है शब बरात इसको भी लेकर अपील की जा रही है कि लोग अपने गरों पर इबादत करें और नमाद पढ़ें और कबरस्तानों में बिलकुल ना जाए गरों से ना निकलें धर्म गुरूओं से भी यहां के अपील करवाई जा रही फिरोज ये बताएं कि जो जरुतमन लोग हैं उन तक किस प्रकार से राहत सामगरी पहुंचाई जा रही है क्योंकि काफ्यू लगा हुआ है तो ऐसे में उन लोगों की सुविदा का ध्यान रखना भी बेहत जरूरी हो जाता है जी बिलकुल फिरोज तमाम जानकारी के लिए आपका शुक्रिया आपको बता दें लगातार कुरोना का प्रकोप जिस प्रकार से बढ़ता जा रहा है जैपूर के पर कोटाक शेतर में भी कर्फियू जारी है भीलवाडा टाउंक और बांसवाडा के अगर बात करें तो वह भी कर्फियू लगातार जारी है लगातार दिनो दिन कोरोना का प्रकोप बढ़ता जा रहा है ऐसे में तमाम उन लोगों की सुविधा का भी ध्यान रखा जा रहा है जो जरूरत मन्द है क्योंकि कर्फियू लगाए हुए हैं तो ऐसे में बहुत जरूरी हो जाते हैं उन ल इसका भी लगातार ध्यान रखा जा रहा है और इसी खबर पर अधिक अपडेट के लिए हमारे समवादाता राजेश सोनी बांसवाड़ा से फोर लाइन पर जुट चुके हैं जी राजेश बताएं क्या हालात हैं वहाँ पर जी मनिशा बांसपड़ा के ये कुशल गड़ुखन शेतर का ममला है जहां पर आज एक महिला और एक बच्पे को कोरोना पोजेटिव की रिपोर्ट आई है जो सुबह ही आ गई और इसके बाद अवी तक कुल बारा पोजेटिव संखर भी मरीद मिल चुके हैं एक ही शेतर में और एक ही समुदाई के बताया जा रहे हैं खाक करके जो पुलिस भी अपने तरीके से इस मामले में जुटी होगी ये शेतर में किस तरीके से संक्रमा ठेल रहा है तो दोनों टीमें चिकित्सा विबाद हैं पुलिस प्रसासन मुस्तेदी के साथ लगी हुई है चिकित्सा व जो थोड़े बहुत भी एक हाद लक्षन लग रहा है उसको भी अस्किताल में भर्ती किया जा रहा है और एक खास बात में आपको यह बताना तो हूंगा कि जो आइसोलेशन वार्ड हो तीन पार्ट में बाटा गया है जो थोड़ा बहुत भी संक्रमित लगे उसके लिए अ अलग अलग बना रखें आइसोलेशन में ताकि कोई बच न सके उसका पूरी तरह से मुस्तेदी से उसकी जांच हो सेंप्लिंग हो असपश्टी करण हो कि है कि नहीं उसके बाद ही उसको मरिस को यता संब पहुत गारबारी किसे इसके मामले पे लगी हुए थी किसा विभा तीन बीएस्टी हैं तीन थीयाई हैं उसके साथ बड़ा जाता है जो कस्बे में सब गुम रहे हैं और प्रशासनी के खात बात बीए बताओं कि उन्होंने इतनी शांदर व्यवस्ता किये कि कुछ लोगों को सिन्मी किये हैं समात के जो घर गर जा करके जो ज़रूरत की वस खाशनका है उसको पूरी मुस्तेदी से रोकना के पूरे प्रशासन व्यवस्ताम लगें हाल इकल में आपको बताओं वहां पर जो है संबाजी आयुट विकास भाले जी आये थे एसकी कलेक्टर आईजी एडिजी सभी लोग वहां पर दोरा कर चुके है और सभी व्यवस्त जरुत मंद लोगों की मदद के लिए भामशाह भी आगया रहे हैं जो बहुत जरूरी ऐसे टाइम में हो जाता है